हें गाईज क्या आप भिए सीखना चाहतें computer programming language लिकें आपको नहीं पत्था कि कैसे सीखें या फिलर आप computer स्टूडर्न हो या फिलर Computer पढ़ाई कर रहे हो तो आपके programming language सीखें रहे हो त्हाब programming language में basically होगा ही C++ प्रस तो आपको नहीं पता आप बेगनर लेवर पे हो तो आज मैं आपको प्रोग्रामिंग लेंग्वेज बताऊंगा कैसे बनाते प्रोग्राम किसे एक्षिक्यूट होता है अरिथेमेटिक कैलकुलेशन कैसे होती है तो आप ये वीडियो देखते रहिए मैं आपको complete information देन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हम आज प्रोग्रामिंग लेंग्वेज के बारे में complete information पर बात करेंगे और प्रोग्राम बना की देखेंगे तो नमस्कार दोस्तों मेरा नामा दित्यमंटेकर आप देख रहें आधी गेमिंग दोस्तों चलिए दोस्तों शूरू करते हैं आज का वीडियों कि तो आप भी सीसा भ्रोग्रामिंग लेंग्वेज्वे लि कीविशू की लिए आपको जो मैं बोलुँगा प्लीज आप उसे फॉलू कीजिए जो मैं टिकनिक बताऊंगा आप सिंपलियो पेज पिलिक लिक जो मैं बताऊंगा प्लीज आप उसको follow कीजिए और आप उमीद है आप programming language सिखी जाएंगे C++ काफी easy होती है तो मैं जो practical बताऊंगा तो ओ प्लीज आप follow कीजिए तो programming language start करते तो programming language में सबसे पहले लिखते हैं syntax तो आप जैन बोलेंगे यारे syntax क्या है होता है syntax तो syntax जो होता है जो method होती है जैसे हम match करते है तो match में भी एक method होती है तो उसी method से हम लिख सकते है तो और programming language में भी same process होती है method से आपको सब कुछ लिखना पड़ता है तो please आप यह method follow कीजिए तो हम method आपको दिखाते हैं चलो hey guys तो सबसे पहले हम लिखते है h include studio.h और बाद में लिखते है h include koneo.h तो यह program run करने का स्थिंतिक सही से हम adder file कहते हैं यह लिखना बहुत जरूरी है आप इसे simply learn कर लीजिए etaj और बाद में लिखते है main main के बाद दो bracket लगेंगे बाद में लिखते यह दो करली प्रेसेज यह ओपन करली प्रेसेज और यह है क्लोस करली प्रेसेज और इसके बीच में इसके बीच में लिखते हैं प्रोग्राम यही प्रोग्राम बरन होता है और एक्जेक्यूट होता है तो यह प्रोग्राम यह है फुरा सिंटेक्स कैसे हम प्रोग्राम लिख काक्ते हैं तो आपको पता चलिए लिए कि प्रोग्राम कैसे लिखते हैं अगर आपको समझ में आया होगा थक्ति कृषी में ब्रॉल्स. व्याज में आपनने वीडियो के स्टार्टिं में कर मेंि दियान humor और शंप हेला मई आपको समझ में कंसी क्तिपै लोगरण 1973 पर हम पर आते है data types और variables और data types क्या होते है data type तो दो प्रकार के होते है primary data type और एक secondary data type तो हम primary data type ही करेंगे primary data type में आते है character, integer, flow, double और primary data type में आते है array, pointer, structure, etc तो यह आते है अगर आपको advanced level पर सीखना है तभी आप primary data type सीख सकते है तो आपको फिर पालूम पढ़ेंगा array क्या है, pointer क्या है, sector क्या है, etc यह बहुत से आते है तो आपको यह भी समझ में ने आएंगा अभी हम simply programming language सीख रहे है तो आपको primary database ही सीखना पड़ेगा तो चलो अपने course के तरफ आगे बढ़ते है अगर देखते है data types और variables क्या होते है कैसे काम करते है तो देखो यार आपको अगर computer के memory में अगर कुछ store करना है तो आप directly store नहीं कर पाऊंगे आपको उस चीज़ का data type और उसका variable नाम declare करना जरूर है अग अगर माइक simply आपको एक बात कहानी के इसमें बताओ अगर आप कोई स्कूल में admission लेने को जाना है तो आपको थोड़ना principle direct admission देगा पहले आपको कुछेंगा न कि आप कौन से class पे बढ़ के आए हो कहा तक पड़े हो कौन से class में admission लेने माले हो इसलिए हमें भी variable और data type डिक पर देखते हैं चलो तो हम बात करेंगे data types और variable जो मैं आपको चार important data types बताओंगा वह basically सब लोगों को पता होना जरूरी है अगर आपको सी programming भी सिखनी है तो सबसे पहले आता है कार, character है, c-a-r character ये एक byte को श्टूर करता है ये आपको याद रखने की जरूरती है जब हम आपके देखेंगे तब आपको ये मालूम हो जाएगा, तो character value अपने को show करने के लिए सबसे पहले लिखते है, a character, b character, c character, ये basically आपको alphabet character लिखने के लिए, character लिखने के लिए आपको care याद रखना पड़ेगा, ये इसमें हम alphabet लिख पाएंगे, तो मुमीद आपको ये character value सम मज में आ गया होंगा, character value में हम alphabet लिखते है और बाद में लिखते है, हम integer, int int, ये basically 2 byte को store करता है, और इसमें हम लिखते है, integer में, number, number value को हम लिखते है, ये ध्याजी सुनिया, दोस्तों, number value को हम लिखते है, जैसे 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, dash, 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 और बाद में हम लिख कर पाते है, और इसमें हम लिखते है, 1.2 और 2.0 और 2.3 या, 2.4, etc, बाद में हम लिखते है, double, double ऐने, none, non-professional, इसमें हम 8 byte में लिखते है, तो आपको इत्ता है याद रखने के जरुआ है, तो बाद में हम लिखते है, syntax, तो मैंने हमने देखा है, c programming language में भी लिखने का synthesis हो होता है, maths भी हम solve करते है, जुसका भी एक तरीका होता है, तो ऐसा भी data types और variables लिखने का भी एक syntax होता है, तो सबसे पहले हम लिखते है data type, क्या लिखते है दोस्तो, data type, data type बेसिकली दो प्राकार के होते है, आपने सुना है, primary और secondary, primary में हम लिखते है, character, integer, flow, double, तो हम लिख लिख सकते है, दोस्तो, a, b, c, d, etc, आपका मन हो, आधित्य लिखो, विजय लिखो, कुछी भी लिखो, आपका मन हो, बाद में हम लिखते है example, हम example से दिखते है, तो example में हमें कुन सी value store करने हो लिखते है, जैसे हमें int लेना है, number value को show करना है, तो int, integer लेंगे, integer के बाद हम उसमें किते नंबर को store करने, क्या लिखना है, तो हम एक directly syntax लेते हैं, एक word लेते, एक नाम लेते, character, character का हम लेते है, x, आप चाहे कुछ भी लो आपकी मरजी, मैंने तो कहा है, आप a, b, c, d, से जहेड़ तक आप कुछ भी ले सकते हो, आपके लिए, आपके data store करने के लिए आपको उनसा भी word ले सकते हो, बाद में हम लिखते है, semicolumn और semicolumn के बाद लिखते है, अगर आपको लिखना है integer, और किसी का लिखना है नाम, तो आप, sorry, number, तो आप लिखिए simply num, n, um, num, और अगर आपने लिखा integer, my name, तो ये हो जाएंगा गलत दोस्तो, तो ये गलत तरीक में कोई data store करने के लिए आपको space इत्तो सी भी नहीं देने के दोस्तो, जैसे हम लिखेंगे integer, my, space नहीं देंगे, direct name और semicolumn लगा देंगे, ये है basically correct तरीका, तो हम अगर किसी point value को show करेंगे, तो इसे हम simply लिखेंगे float, उसका फिर semicolumn, और बाद में, जो आप लिखेंगे, box में आपका show हो जाएंगा, और ये है दोस्तो correct तरीका, तो basically आपको समझ में आगया होँगा, character, integer, float, double, क्या है, कैसे work करता है, कैसे हम किसी भी semicolumn में, कैसे कौन सा भी character, कैसे show कर सकते है, तो basically आपको समझ में आगया होँगा, तो वीडियो को आगे बढ़ते हैं, उमीद होँगा, आपको data types और variables पता चल गए होँगे, कैसे data type में, integer में क्या लिखते, character में क्या लिखते, float में क्या लिखते, double में क्या लिखते, तो आपको ये सब पता चल गए होँगा, तो अभी हम छोटा मोटा program बना के दिखते है, hello world का, तो आप देखिए, कैसा बनता है program, तो video तो काफी लंबा होगे, तो मैं आपको explain ने कर पहूंगा, आप simply देखो, मैं कैसा program बनाता हो और execute करता हो कैसा 2 सबस्साँ आपको आपको आपका प्रिय्च वासबस साफथ And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on we'll go And on and on and on we'll go Finding life along the way Melodies we haven't played No, I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on we'll go And on and on and on we'll go In up and on and on and meantime In up and on and on and on and on and on all Than We'll go करते है ctrl plus f9 दबाके तो आपको सब कुछ समझ में आ गया हूं का कैसे लिखते है h include कैसे लिखते है header file कैसे लिखते main कैसे लिखते print as सब आपको पता चल गया हूंगा तो अभी हम सीखेंगे एक दो यूजर से कोई पर data store करके point scene पर value कैसे put कर सकते है तो आप आगे का वीडियो देखिए जहाँ पर मैं आपको practical करके बताऊंगा तो आप उसको slow करके फिर से आप अपने लैपी पर practical करके देखो और सिखो programming language दो यूजर से एक यूजर को point value कैसे देते है तो चलो दोस्त कि अपाले अपाँ, चलो आपने लैपको कर से और सकते है तो आपको क्योंको कर को इंकуждITY ही description,ấpक विजर बता organizations पर THIS प्र सुम्स आपको कर दिएकर अशर हार्ताव, मैं आपको कर को दो And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go And on and on and on, we'll go Finding life along the way Melodies we haven't played And now I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go And we'll grow in number Fueled by love to see the horizon Turn us to thousands Turn us to thousands And we'll grow in number Fueled by love to see the horizon Turn us to thousands And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go Hold me close till I get up Time is barely on our side I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is all we'll ever trust Yeah No, I don't wanna waste what's left And on and on, we'll go And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways To my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go Finding life along the way Melodies we haven't played No, I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways To my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways So, you'll see how we can do How we can do the 20 plus 20, how we answered And we'll simply do the Integer data type Plus and division method के प्रोग्राम तो आपको सिंप्ली और समझ में आ गया नहीं समझ में तो री वीडियो को रिपीट किजिए फिर से देखिए तो आपको जल्दी समझ में आ जाएगा तो अभी हम आगे बढ़ते हैं और हम अभी प्रोग्राम बनाएंगे फ्लोट इंटीजर वैलिए पॉइं वैलिए के और डबल इसके हम स्कैनफ के प्रोग्राम में बनाएंगे तो चलो लैपई पर बनाते हैं प्रोग्राम झाल दिल नाइव जल्दीजर I don't wanna waste what's left And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go Oh, on and on, we'll go Finding life along the way Melodies we haven't played No, I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on, we'll go And we'll grow in number Fueled by love to see the horizon Turn us to thousands Turn us to thousands And we'll grow in number And on and on, we'll grow in number Fueled by love to see the horizon Turn us to thousands And on and on, we'll go Through the wastelands, through the wastelands And on and on, we'll go And on and on and on, we'll go To begin the first We'll go To begin the first We'll go And on and on and on We'll see जय भारत, वन दे मातरम, बाई है लूसिफर, लगा दे डीजे और बजन दे अपना काना डीजे घना